गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, बाल मनोविज्ञान की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। कल हम NEP 2020 देख रहे थे। आज NEP 2020 से आपके जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो हम कवर करते चलेंगे। चलिए, यहाँ पर सवाल नहीं दिया है आपके लिए, एक मौखिक सवाल कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब लागू हुई, तो यहाँ पर आंसर भी आपको दे दिया गया है, 2020 में लागू हुआ। अगला सवाल, कितने वर्षों के बाद भारत में नई शिक्षा नीति 2020 की घोषणा की गई? बताइए। ये हम देख चुके थे, हमने कल ही देखा था। क्या 28 वर्ष? नहीं। 32 वर्ष? नहीं। 34 वर्ष? बिल्कुल 34 वर्ष के बाद आपकी नई शिक्षा नीति आपका 2020 आया था। जो आपके पुरानी शिक्षा पद्धति थी उसमें कुछ कमियां थी जिसको दूर करने के लिए इसे लाया गया था। नई शिक्षा नीति का फॉर्मूला कल हम देखे थे, जो क्या था आपका 5 + 3 + 3 + 4, ये फॉर्मूला भी याद रखिएगा। तो हमारी नई शिक्षा नीति कब आई? आपके 34 वर्षों के बाद आई। आंसर भी कमेंट करते जाइएगा, इससे आप लोगों का प्रैक्टिस होगा, क्योंकि कल हम ये टॉपिक पढ़ चुके हैं। नई शिक्षा नीति 2020 की मसौदा समिति ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन है? कल ही हमने टॉपिक पढ़ते सारे टाइम देखा था, तो बताइए आंसर करिए। इसका आंसर है डॉक्टर के कस्तूरी रंगन। हमने देखा था कि इनकी अध्यक्षता में क्या किया गया था, इसका ड्राफ्टिंग किया गया था। ये कौन है आपके? डॉक्टर कस्तूरी रंगन है। आगे बढ़ेंगे। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को कैबिनेट की मंजूरी कब मिली? तो हमने देखा था कि 29 जुलाई 2020 को क्या मिला आपके नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति, न्यू नेशनल आपका education policy 2020 को 29 जुलाई 2020 को मंजूरी मिली। अब इसके बारे में कुछ देखेंगे हम, ध्यान दीजिएगा। 29 जुलाई 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की मंजूरी दी। अब देखिए, ये उस समय की बात है जब ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर बातचीत चल रहा था। तो क्या था उद्देश्य, इसी उद्देश्य आप देख रहे थे उस टाइम ये न्यूज पर ये बातें आ रही थी। इसका हेडिंग है नई शिक्षा नीति भविष्य बनाने का महायज्ञ। पीएम पीएम नरेंद्र मोदी ने ही कहा था कि अभी आपकी जो नई शिक्षा नीति आने वाली है वो बच्चों के लिए क्या होगी, बहुत महत्वपूर्ण होगी। और इनका कथन था कि नई शिक्षा नीति भविष्य बनाने का महायज्ञ है। तो आप देख सकते हैं ये न्यूज़पेपर का एक कटिंग है। इसके अलावा और भी कुछ न्यूज हम देख रहे थे, ये उस समय का न्यूज़पेपर है जब नई शिक्षा नीति लागू होने वाली थी।
मोदी कैबिनेट ने नई शिक्षा नीति को दिखाई हरी झंडी। जब हम लोग क्या कर रहे थे, नई शिक्षा नीति का जब आने वाला था, जब वो आने वाला था तब की बात है। अब मातृभाषा, मातृभाषा यानी मदर टंग, स्थानीय भाषा जो बच्चे सबसे पहले सीखते हैं, इसे हम प्राथमिक भाषा भी कहते हैं। तो अब मातृभाषा में भी पढ़ सकेंगे बच्चे, एमफिल पाठ्यक्रम होंगे बंद। एमफिल पाठ्यक्रम को बंद कर दिया गया। फिर आपका आया नई शिक्षा नीति। तो ये भी एक क्या आपका न्यूज का एक कटिंग है। पीएम मोदी ने बताया क्यों खत्म कर दिया गया आपका पुराना जो शिक्षा नीति था टेन प्लस टू का सिस्टम। तो ये उस समय का न्यूज है जब नई शिक्षा नीति आ रहे थे तो उसमें कई लोगों ने विरोध भी किया था। निश्चित सी बात है, जब भी कोई योजना आती है तो उसमें कई विरोधी भी होते हैं और कई सपोर्टर भी होते हैं। तो इसके क्या-क्या फायदे हैं इसमें बताया गया था। ये उस समय की बात है 2020 की। चलिए आपका पांचवा क्वेश्चन है, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार वर्तमान टेन प्लस टू शैक्षिक मॉडल को एक नए शैक्षिक पाठ्यक्रम प्रणाली के आधार पर विभाजित किया गया। वह नई शैक्षिक पाठ्यक्रम प्रणाली क्या है? हमने, हम इसे नई शिक्षा नीति का क्या कहते हैं, फॉर्मूला भी कहते हैं। अब ये जो टेन प्लस टू था इसको क्या किया गया, तोड़ा गया। जब आपके टेन प्लस टू को तोड़ा गया, आपके बारह, ये टेन प्लस टू को जोड़ेंगे तो हम कितना होगा, बारह होगा। ठीक, अब इन्हें हम तोड़ते हैं, five plus three plus three plus four, count करेंगे, पांच तीन आपका आठ, आठ नौ दस ग्यारह और ग्यारह और चार आपका क्या हो गया, पंद्रह। अब देखिए पहले हमारी जो शिक्षा थी वो बारह सालों तक सीमित थी, लेकिन अब हमारे education को और ज्यादा बेहतर कर दिया गया है, इसे बारह से क्या कर दिया गया है, पंद्रह कर दिया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन लिखा है आपका, आंसर क्या होगा आपका, सेकंड, five plus three plus three plus four. एक बार फिर देख सकते हैं, पांच चार आपका नौ, नौ और चार तेरह, सॉरी पांच चार, पांच चार नौ और, और छह क्या होगा, नौ और छह आपका पंद्रह होगा। ठीक है, तो अब जो हमारी शिक्षा बारह वर्षों में होती थी वो अब हमारे पंद्रह वर्षों में होगी। तो ये हमारी नई शिक्षा नीति की क्या है, प्रणाली है। अब ये फॉर्मूला, ये क्या है आपका, इस क्वेश्चन का आंसर है। आगे बढ़ते हैं, जो टॉपिक पढ़ चुके हैं, जो टॉपिक नहीं देखे हैं, पहले पिछली कक्षा को देख लेंगे, फिर आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपसे इजीली बनेगा। NEP 2020 के अनुसार कितनी आयु वर्ग तक के बच्चों को शिक्षा के अधिकार 2009 के अंतर्गत रखा गया है? तो हमने स्टार्टिंग में ही टॉपिक पढ़ा था कि आपके 3 से जो 18 वर्ष के आयु के वर्ग होंगे उनको इसी अधिनियम या आपके नई शिक्षा नीति जो है उसमें शामिल किया गया है। मतलब बच्चा क्या करेगा, जब 3 वर्ष का हो जाएगा तब वो आंगनबाड़ी के माध्यम से क्या करेगा, वहां 3 साल पढ़ाई करेगा। आप उसे कोई भी कक्षा का नाम दे सकते हैं, आप उन्हें U K G, K G one, K G two कह सकते हैं। उसके बाद 2 वर्ष वो क्या करेगा, पहली कक्षा, फिर दूसरी कक्षा। ये प्रथम के क्या है, 5 वर्ष की बातें हैं, जिसमें थ्री, 3 आपका आंगनबाड़ी और 2 आपका स्कूल की प्रारंभिक शिक्षा। क्लियर हुआ? तो इसमें 3 वर्ष के बच्चों को शामिल किया गया है, 3 से 18 वर्ष के बच्चों को, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, NEP 2020 में शिक्षक को किस कक्षा तक मातृभाषा, स्थानीय भाषा या क्षेत्रीय भाषा में पाठ पढ़ाने पर बल दिया गया है? टीचरों को स्पष्ट शब्दों में कहा गया है कि आप क्या करें, बच्चों को उनके स्थानीय भाषा में पढ़ने दें और उन्हें अध्ययन कराएं। तो कौन सी कक्षा में? तो आपके कक्षा पांच, कक्षा पांच में कहा गया है कि कक्षा 5 तक कम से कम मिनिमम, कक्षा 5 तक मतलब आपका 5 प्लस आपका 3। अब कैसे, अब ध्यान दीजिएगा। अब बच्चा 5 में है, आपका 3 साल वो कहाँ पढ़ा, आंगनबाड़ी में। इसी 5 को अभी मैं तोड़ रही हूँ, ठीक है। अब इसमें क्या किया, ये 3 वर्ष आंगनबाड़ी में पढ़ा, 2 वर्ष वो पहली और दूसरी कक्षा पढ़ा। अब इस 3 वर्ष में वो दूसरी, सॉरी तीसरी, चौथी और पांचवी, तीसरी, चौथी और आपका पांचवी। क्लियर हुआ? कुल मिला के पांचवी कक्षा तक टीचरों को स्पष्ट रूप से कहा गया है कि आप बच्चों को उनकी ही स्थानीय भाषा से अध्ययन कराएं, ताकि बच्चा क्या करे, बहुत ही सरलता से चीजों को समझे, पढ़ाई में बोझ महसूस ना करे, बल्कि और ज्यादा क्या हो, इंटरेस्टेड हो, विषयों के प्रति अपनी क्या प्रदर्शित करे, रुचि प्रदर्शित करे। तो ध्यान रखिएगा, कक्षा 5 तक स्पष्ट रूप से कहा गया है कि बच्चों की शिक्षा किसमें होनी चाहिए, स्थानीय भाषा में होनी चाहिए। अगला सवाल देखते हैं, ये क्या है, आपकी कक्षा 5 तक के बच्चे हैं। तो देखिए, बच्चे जितना ज्यादा अपने घर की भाषाओं का यूज करेंगे उतना ही ज्यादा उनकी क्या होगी, प्रगति होगी। इन्हीं सबको ध्यान में रखिए, क्योंकि आपका जो पुरानी शिक्षा नीति थी ट्वेल्व प्लस टेन प्लस टू वाली, उसमें कई सारी कमियां थी। उसमें बच्चा रट्टू तोता होता था, उसे चीज़ें समझ में नहीं आती थी। कई ऐसे केस आते थे जब बच्चा सुसाइड करता था। उसमें परसेंट को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया है, जिसके कारण कोई बच्चा दिन रात रट रहा है और परसेंट कम हो जा रहा है तो वो सुसाइड कर लेता था। तो यही सब मामलों को देखते हुए हमारी क्या आई, नई शिक्षा नीति आई। अगला सवाल है आपका, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का लक्ष्य किस वर्ष तक 3 से 18 आयु के वर्ग के प्रत्येक बच्चों को गुणवत्तापूर्ण व समावेशी शिक्षा प्रदान करना है? किस वर्ष तक? तो हमने देखा था 2030 तक क्या किया गया है, इसका लक्ष्य रखा गया है। 2030 तक लक्ष्य रखा गया है कि आप बच्चों को गुणवत्तापूर्ण, मतलब गुणवत्तापूर्ण मतलब कि बच्चों ऐसी क्वालिटीज हमें बच्चों को देनी है उनकी पढ़ाई में कि बच्चों में क्या हो सके, जो विकास हो सके वो बहुत अच्छे तरीके से हो सके। तो आपका ये है गुणवत्तापूर्ण मतलब क्वालिटीदार, समावेशी शिक्षा मतलब जिसमें सभी प्रकार की शिक्षा हो। हम समावेशी शिक्षा टॉपिक पढ़ चुके हैं, जो बच्चे नहीं पढ़े हैं आपके प्लेलिस्ट में समावेशी शिक्षा का भी एक टॉपिक है, देख लीजिएगा। तो कब तक का लक्ष्य रखा गया आपके 2030 तक का, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है, NEP 2020 में किस वर्ष तक स्कूली शिक्षा में 100% जीईआर ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो के साथ माध्यमिक स्तर तक education for all, education for all का मतलब क्या है आपका, समावेशी शिक्षा की ही बात कर रहा है। समावेशी शिक्षा क्या कहता है, सभी के लिए समान शिक्षा। तो एजुकेशन फॉर ऑल आपका किससे संबंधित है, आपके समावेशी शिक्षा से संबंधित है, का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। तो कब तक के लिए, ये भी आपके 2030 तक के लिए लक्ष्य निर्धारित किया गया है। आगे बढ़ेंगे, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षा पर सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का कितना प्रतिशत खर्च करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो ये 6% है। मतलब 6% तक क्या किया गया है आपका, शिक्षा पर खर्च करने का बात किया गया है। इस चीज को ध्यान रखिएगा, इस तरह के सवाल आपके बन सकते हैं एग्जाम में, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, समझते हुए चलिए। भले वीडियो को आप 2-3 बार देखिए, आगे बढ़ाकर देखिए, थोड़ा सा ब्रेक लीजिए, पर बार बार आप देखेंगे तो आपको चीजें समझ में आ जाएगी। वास्तव में अगर आप ये एग्जाम नहीं भी दे रहे होते तब भी ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपका जो new education policy है वो होता क्या है ये आप लोगों को पता होना चाहिए।
चलिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ने शिक्षा क्षेत्र में सार्वजनिक निवेश को जल्द से जल्द सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के 6% तक पहुंचाने का लक्ष्य रखा है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का उद्देश्य सभी को उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा प्रदान करके भारत को वैश्विक ज्ञान का महाशक्ति बनाना है। ये हमारे शिक्षा का क्या है, लक्ष्य है। अगला सवाल है, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार वोकेशनल कोर्स किस कक्षा से शुरू किए जाएंगे? तो देखिए, पांचवी तक की जो आपकी क्लास है उसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि आप बच्चों को उनके स्थानीय भाषा में ही सिखाएं। लेकिन जैसे ही बच्चा छठवीं कक्षा में पहुंचता है, आपका five plus three plus three plus four, अब ये स्टेज कंप्लीट हो चुका है, नहीं, ये स्टेज बच्चे का कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ से बच्चा क्या करेगा, वोकेशनल कोर्स कर सकेगा। वोकेशनल कोर्स का मतलब क्या है कि बच्चा का जिस चीज में रुचि है, जिस चीज में वो जाना चाहता है, जिस चीज में उसकी प्रतिभा दिख रही है, उसे हम उस फील्ड में स्वतंत्र रूप से जाने दे सकते हैं, उन पर किसी भी प्रकार का हम रोक नहीं लगा सकते हैं। इधर ध्यान दीजिएगा, नई शिक्षा नीति के तहत शिक्षा सत्र 2023-25 से छठवीं कक्षा से बच्चों को वोकेशनल कोर्स पढ़ेंगे या पढ़ाया जाएगा। पहले उन्हें वोकेशनल कोर्स का परिचय दिया जाएगा कि आखिर वोकेशनल कोर्स होता क्या है, इसका महत्व क्या है, ये हम बच्चों को बताएंगे। उन्हें प्रोजेक्ट कार्य या प्रोजेक्ट वर्क भी दिया जाएगा। बिल्कुल उनका जिसमें इंटरेस्ट होगा, अगर वो पेंटर बनना चाहता है तो उससे संबंधित जो भी कार्य होगा हम उसको देंगे। अगर वो फाइटर बनना चाहता है, अगर वो सिंगर बनना चाहता है, वोकेशनल कोर्स का मतलब है कि वो जिस फील्ड में जाना चाहता है उसकी जिसमें रुचि है। इससे पढ़ाई के साथ साथ उनका हुनर भी सामने आएगा कि आखिर हम बच्चों को पढ़ा तो रहे, बच्चों को पता ही नहीं चल रहा कि खेल खेल के माध्यम से वो चीजों को सीख रहा है। साथ ही बच्चा किसमें ज्यादा एक्सपर्ट है, उसकी प्रतिभा किसमें, ये भी हम समझ पाएंगे। हम मीन्स एक शिक्षक। इससे वह अपने, वह आगे क्या बनना चाहता है और क्या करना चाहता है, दोनों तय हो सकेगा। तो यही आपकी, आप देख सकते हैं कि नई शिक्षा नीति वास्तव में कितनी अच्छी है। वोकेशनल कोर्स के तहत बच्चों को मूर्तियां बनाने, कृषि औजार बनाने, कपड़ों की बुनाई, इलेक्ट्रिशियन, मतलब बच्चे का ना, ये बच्चा अगर कोई व्यापार करना चाहता है, इसके उसके व्यवसायिक से संबंधित है, ठीक है, कि बच्चा पढ़ाई के साथ, क्योंकि निश्चित रूप से अगर कोई बच्चा अच्छा खासा मूर्तिकार हो जाएगा तो उसका व्यवसाय अच्छा चलेगा। तो यही हमारा लक्ष्य है।
इलेक्ट्रीशियन, वेल्डिंग आदि समेत अन्य कार्यों के बारे में बताया जाएगा। और भी ऐसे बहुत से कार्य होंगे जिनके बारे में बताया जाएगा। इससे उनके भीतर छिपी प्रतिभा और नई जानकारियां सामने आने लगेंगी। तो आप देख सकते हैं अब वो हमारा शिक्षा नहीं रह गया कि जो किताबों तक ही सीमित रहे। अब हमारी शिक्षा बदल चुकी है। अब हमारी शिक्षा ऐसी शिक्षा हो सकी है जो अपने आप में बेस्ट है, जो किसी इंसान को क्या बनाती है, एक बेहतर इंसान और एक सफल पूर्वक इंसान बनाती है। पहले की शिक्षा परसेंट बस लाना, परसेंट पर फोर्स देना, रटने पर फोर्स करना, लेकिन अब जो शिक्षा है वो एक इंसान को बेहतर इंसान बनाती है, एक सफल इंसान बनाती है। ये वोकेशनल स्किल्स है, आप देख सकते हैं फूड सर्विस, ठीक है, इसमें कंप्यूटर सपोर्ट और ये डेंटल केयर, हेयर स्टाइल, कोई बच्चा बढ़िया कटिंग करना चाहता है हेयर स्टाइल, उसमें भी कोई भी हो बच्चा का किसी में भी इंटरेस्ट हो, गवर्नमेंट ने स्पष्ट रूप से कहा गया है कि बच्चे का जिसमें इंटरेस्ट हो आप उस फील्ड में उसे आगे बढ़ाइए, आप उन पर अपना सोच या अपना सपना नहीं थोपेंगे। ठीक, ये अगर कोई ऑटो ठीक करना चाहते होते हैं ना, गाड़ी मोटर बनाने वाले, इवन ये भी है, साथ में आपका हेल्थ केयर वाला भी है, और कंस्ट्रक्शन, जो कंस्ट्रक्शन का काम होता है उसमें भी बच्चा जुड़ सकता है, मैन्युफैक्चरिंग में जुड़ सकता है, आपका ये ट्रक ट्रक ड्राइवर बनना चाहता है, ये सारे मतलब एग्जाम्पल है आपको समझाने के लिए, ठीक है। और ये बुक कीपर, ये सारी चीजें भी हम कर सकते हैं। स्किल मतलब वही है कि बच्चों में जो भी प्रतिभा है उनको सामने लाना। कुछ और एग्जाम्पल है, ये देख सकते हैं, बच्चे अगर कुक का शौकीन है तो बिल्कुल हम उन्हें प्रोत्साहित करेंगे। बच्चा अगर कृषि में ज़्यादा इंटरेस्टेड है तो हम कृषि के बारे में उससे बेहतर बताएंगे कि आप अपने कृषि को, बच्चा आप उस पर कितना काम कर सकते हो, आप और इस पर क्या-क्या टेक्नोलॉजी यूज़ कर सकते हो। एक छोटे से बच्चे को सोच लीजिए, पांचवी छठवीं कक्षा का बच्चा, अगर आप उसको छठवीं कक्षा से उसे इन सब चीज़ों की जानकारी दे रहे हैं तो वो कितना लाइफ में सक्सेस रहेगा। तो ये हमारा उद्देश्य है। निश्चित रूप से अब हमारी शिक्षा पद्धति बदल रही है तो रिजल्ट भी पॉजिटिव वे पे होगा। आने वाले बच्चे अपने आप में यूनिक होंगे। कोई पेंटर पेंटिंग करना चाहता है, कई लोग पेंटिंग करके क्या करते हैं, अपना व्यवसाय चलाते हैं। तो यही है कि बच्चा जिसमें इंटरेस्टेड है उसमें वो आगे बढ़ सकता है। कोई सिंगिंग में इंटरेस्टेड है, कोई ये जूडो कराटा ये इसमें शौकीन होता है, एक्शन वाले बच्चे होते हैं। अगला क्वेश्चन है, लॉ व मेडिकल education को छोड़कर समस्त उच्च शिक्षा के लिए एकल निकाय के रूप में किस आयोग का गठन किया जाएगा? तो याद रखिएगा, भारतीय उच्च शिक्षा परिषद का गठन किया जाएगा। इस चीज को ध्यान रखिएगा। चलिए इसके बारे में कुछ देखते हैं।
भारतीय उच्च शिक्षा उच्च शिक्षण संस्थानों की स्वायत्तता को बढ़ावा देने और उच्च शिक्षा में शैक्षणिक मानकों के रख रखाव को सुनिश्चित करने के तरीकों की अनुशंसा करेगा। पाठ्यक्रमों के लिए भी ये क्या करेगा, सीखने के परिणाम देगा। शिक्षण और अनुसंधान के मानक क्षेत्र क्या करेगा, प्रदर्शित करेगा। संस्थानों व वार्षिक शैक्षणिक प्रदर्शन के मापने के लिए मूल्यांकन की प्रक्रिया भी करेगा। तो ये इसका काम होगा। अगला सवाल है, किस वर्ष तक अध्यापन के लिए न्यूनतम डिग्री योग्यता चार वर्षीय एकीकृत बीए डिग्री का होना अनिवार्य किया जाएगा? किस वर्ष तक? तो आपके 2030 तक। आपका कोई भी सन आए याद रखिएगा, उसमें 2030 आएगा, बस 2030 तक इसे अनिवार्य किया गया, क्योंकि 2030 बाद 30 के बाद फिर क्या किया जाएगा, आपके education में कुछ चेंजेस किया जाएगा कि अब 2030 तक हम देखेंगे कि ये कितना ज़्यादा प्रभावशाली रहा है, इसमें बच्चों में कितना इम्प्रूवमेंट हुआ है, बच्चा कितना सीख रहा है। तो सारी चीज़ें देखने के बाद फिर 2030 में हम क्या करेंगे, फिर से इसका न्यू एडिशन लाएंगे। तो ये बीएड क्या है आपका, बैचलर ऑफ education, जो 2030 तक निर्धारित किया गया, फिर उसमें चेंजेस देखने को मिलेगा। NEP 2020 के अनुसार उच्च शिक्षा में से किस कोर्स को समाप्त कर दिया गया है? तो बीएससी नहीं किया गया है, एमएससी भी नहीं किया गया, एमए भी नहीं किया गया, आपका एमफिल को समाप्त कर दिया गया है, जिसमें आप डॉक्टर ऑफ फिलोसफी की पढ़ाई करते थे ना, एक पीजी करते थे अलग से दो साल का, वो समाप्त कर दिया गया है। मास्टर ऑफ फिलोसफी एमफिल दो वर्ष के पोस्ट ग्रेजुएट अकादमिक रिसर्च कोर्स है, ठीक है। क्या है ये, ये बता रहे हैं एमफिल होता क्या है। ह्यूमैनिटीज कॉमर्स आपका जो सब्जेक्ट है, आपका ह्यूमैनिटीज कॉमर्स साइंस लॉ की पढ़ाई और आदि जो भी है, उसमें किसी भी स्ट्रीम के कैंडिडेट को, जो कैंडिडेट होते हैं कैंडिडेट, वो एमफिल कर सकते हैं। तो ये एमफिल की बात है कि एमफिल होता क्या है, कौन कर सकते हैं। क्लियर हुआ एमफिल क्या होता है। अगला सवाल, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? पूरे देश में बच्चों की तुलना करने के मापदंड बनाना नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता। बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में सहायता करना हो सकता है, देखते हैं, लेकिन सहायता करना ये थोड़ा सा क्या है, एक दया वाला जैसा चीज है, फिर भी देखते हैं हम। पुनरुत्थान व याद रखने की क्षमता को मापना गलत बात। रटने की क्षमता का परीक्षण, परीक्षण, तो ये क्या होगा आपके ये चीजें गलत होंगी। बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में सहायता करना आपका सही है। सहायता करना मतलब ये है कि एक दो प्रकार का सहायता होता है, एक दया दिखाना कि बच्चा फेल हो रहा है या कुछ हो रहा है तो आप उसका क्या करें, नंबर बढ़ाकर सहायता करें, तो ये निगेटिव है। लेकिन अगर आप किसी बच्चे को आगे बढ़ाने के लिए सहायता कर रहे हो तो ये अच्छा है।
अगला सवाल है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षा को कैसा होना चाहिए? बताइएगा। केवल पूर्व निर्धारित विषय वस्तु पर केंद्रित होना चाहिए? नहीं। समस्या समाधान पर केंद्रित होना चाहिए? बिल्कुल। समस्या समा, जितनी ज्यादा समस्या समाधान होगी बच्चों में तर्क उतनी ही बढ़ेगी, बच्चों में रचनात्मक बुद्धि उतना तेजी से विकसित होगा। तो यही है कि अगर हम बच्चों के साथ क्या कर रहे हैं, सामने कोई समस्या रख रहे हैं और हम उनको समाधान की ओर ले जा रहे हैं, तो निश्चित रूप से बच्चा क्या होगा, तार्किक बुद्धि वाला होगा। अगला है, अधिगमकर्ता में, अधिगमकर्ताओं में समालोचनात्मक चिंतन का विकास करना। अगला है, हाँ ये तो सही है। फिर नेक्स्ट है आपका अन्वेषण निर्धारित। अन्वेषण मतलब खोज, अन्वेषण निर्धारित, खोज निर्धारित और खोज आधारित होना चाहिए। तो बिल्कुल हमेशा आपका विषय ऐसा होना चाहिए कि बच्चा इसमें खोजबीन कर सके, खुद से भी दिमाग लगा सके। तो बिल्कुल ये तीनों कथन सही है, बस आपका एक ऑप्शन गलत है, केवल पूर्व निर्धारित विषय वस्तु पर केंद्रित होना चाहिए। तो आपका जहां पर ए है उसको हम गलत कर देंगे, यहाँ पर भी ए है ये भी गलत, यहाँ पर भी ए है ये भी गलत, आपका ऑप्शन थ्री इज करेक्ट. अगला सवाल है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान नहीं सुझाया गया है? प्रत्येक विद्यार्थी की विशिष्ट क्षमताओं को पहचानना और बढ़ावा देना महत्वपूर्ण है, बिल्कुल सही है। सृजनात्मकता पर पर्याप्त ध्यान देना चाहिए और तार्किक निर्णय करने और नवाचारिता के प्रोत्साहित करने के लिए विवेचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देना चाहिए। बिल्कुल, जहां पर रचनात्मकता की बात आए, तार्किकता की बात आए, प्रोत्साहन की बात आए, सृजनात्मकता की बात है, ये सब क्या आपके पॉजिटिव वर्ड है। आंख बंद करके आंसर टिक कर दीजिएगा। बच्चों में अनुपालन को बढ़ावा देने के लिए अध्यापक को इनाम और दंड का प्रयोग करना चाहिए। ये बहुत गलत बात है। इनाम और दंड के लिए सख्त मना किया गया है कि आप बच्चों को किसी तरह लुभावना देकर इनाम और दंड, इनाम मतलब कि हम क्या कर रहे हैं, भेदभाव कर रहे हैं कि ठीक है इसने टॉप किया आप इनाम ले लो, जो क्या कर रहा है, हाँ दंड का मतलब क्या है कि जो बच्चा कर नहीं पा रहे आप उन्हें दंडित कर रहे हैं, आप उनके साथ मारपीट कर रहे हैं, उन्हें कोई कड़ा सजा दे रहे हैं, तो उससे बच्चा सुधरता नहीं है बल्कि और जिद्दी होता है, गुस्से वाला हो जाता है। तो इनाम और दंड के लिए सख्त मना किया गया, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। हमसे क्या पूछा है, नहीं है पूछा है, तो आपका आंसर क्या होगा, आंसर थ्री होगा। ऑप्शन फोर भी देख लेते हैं। रट्टा मार कर सीखने और परीक्षाओं के लिए सीखने के अतिरिक्त, मतलब रट्टा जो बच्चे मारते हैं उसके अलावा उन्हें हम क्या करेंगे, संप्रत्यात्मक समझ पर बल देंगे। जहां पर समझ की बात आ रही है वहां पर आंसर पॉजिटिव होगा। तो आपका गलत आंसर क्या हो गया, तीन।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 क्या सिफारिश करती है? पाठ्यक्रम का मान्यीकरण नहीं, एक भाषावाद नहीं, मूल्यांकन का मान्यीकरण नहीं, ये सब निगेटिव है। एक भाषावाद की तो बात ही नहीं करता। बहुभाषावाद, बिल्कुल बहुभाषावाद में क्या होता है, विभिन्न प्रकार के बच्चे होते हैं, विभिन्न प्रकार की उनकी भाषाएं होती हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, बहुभाषा कहते हैं। तो बिल्कुल आपका NEP 2020 क्या करता है, बहुभाषावाद पर बल देता है, उन्हें प्रोत्साहित करता है। ये डिफरेंट डिफरेंट बच्चे हैं, बहुभाषा के माध्यम से वो क्या करते हैं, चीजों को खेल के माध्यम से सीखते हैं, और जहां खेल होगा वहां पर क्या होगा, ग्रो अच्छा होगा। तो play learn and grow together. ठीक, आपका अगला सवाल है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 पूरे देश के लिए प्राथमिक स्तर पर किस भाषा को निर्देश के माध्यम से प्रस्तावित करती है? तो हमने देखा था पांचवी कक्षा तक, ठीक, तो किस भाषा तक हमने देखा था पांचवी कक्षा में स्थानीय भाषा पर बात करती है। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या दिया है आपका, मातृभाषा या घर की भाषा या आपका स्थानीय भाषा, स्थानीय भाषा। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका ये। ये जरूरी नहीं कि बच्चा संस्कृत में ही करे, अंग्रेजी में ही करे, हिंदी में ही करे, उसकी जो भी घर की भाषा होगी उसी के माध्यम से वो शिक्षा ग्रहण करेगा। खत्म बात, सीधी बात कि जो उनका भाषा है पांचवी तक वो करेगा। NEP 2020 के अनुसार निम्न में से किसे बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय शैक्षिक टेक्नोलॉजी फोरम को स्थापित किया गया है? तो याद रखिएगा ई पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम जितना ज्यादा क्या होगा आपका बेहतर होगा, उसमें बच्चा उतना ज्यादा सीखेगा। अब निश्चित से बात है, पाठ्यक्रम ही तो निर्धारित करती है, हमारा जैसा पाठ्यक्रम होगा, हम जैसी किताबें पढ़ेंगे, जैसा हम उसमें सब्जेक्ट देखेंगे, उसी के अनुसार हम क्या करेंगे, कार्य करेंगे, हम आगे बढ़ेंगे, हम अपना सोच विकसित करेंगे। तो पाठ्यक्रम का बेहतर होना अनिवार्य है। इधर ध्यान दीजिएगा, उच्च शिक्षा सचिव अमित खरे, अमित खरे कौन है आपके, ये उच्च शिक्षा के सचिव हैं। देखिए ये अमित खरे जी हैं, ठीक, इनको याद रखिएगा, अमित खरे। तो उच्च शिक्षा सचिव अमित खरे ने कहा है कि डिजिटल लर्निंग को बढ़ावा देने के लिए एक राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी मंच NETF बनाया जाएगा। ई पाठ्यक्रम, यहाँ पर लिखा है ना, ई पाठ्यक्रम शुरू में 8 क्षेत्रीय भाषाओं में विकसित होंगे और वर्चुअल लैब विकसित की जाएगी। कुल मिला के यहाँ पर पाठ्यक्रम की बात करें कि पाठ्यक्रम आपका जितना बेहतर होगा बच्चे उतने ही बेहतरीन तरीके से सीखेंगे।
अगला सवाल है, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन बना है? तो कौन बना है? आपका कर्नाटक। ये भारत का प्रथम राज्य बना है जिन्होंने नई शिक्षा नीति को लागू किया है। तो आप देख सकते हैं हमारा कर्नाटक कहाँ है, यहाँ पर है। ये दक्षिण भारत में स्थित एक राज्य है जो अरब सागर के तरफ पड़ता है। चलिए कल मिलेंगे हम नए टॉपिक के साथ। रिवीजन करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।